यहाँ पे कोडिंग चालू, अलाउ ऑल this time. और now guys हमारी जो डेटा फाइल्स है वो आ चुकी है सारी की सारी। इस फाइल को यहाँ से कॉपी करके मैं यहाँ पे बाहर भी पेस्ट कर सकता हूँ। Wow, hello guys, welcome back on to the another video. ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल उन लोगों के लिए होने वाली है जो कि अभी तक प्रॉब्लम में है कि मेरे एंड्रॉयड के अंदर फोल्डर पेस्ट हो ही नहीं रहा, क्या करूँ भाई। तो ये वीडियो मैं ले आया उन लोगों के लिए फाइनली, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करी है और फाइनली मैंने इतनी ज़्यादा वीडियोस को देखने के बाद में यूट्यूब पर, इतनी रिसर्च गूगल पे करने के बाद में मैं फाइनली एक सॉल्यूशन के लिए एक सॉल्यूशन के साथ आया हूं। और ये जो सॉल्यूशन है ये एक परमानेंट सॉल्यूशन होने वाला है और इस सॉल्यूशन को करने के लिए कोई भी दूसरी एपीके की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत सारी एपीके की आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। एक सिंगल एप्लीकेशन बताऊंगा, एक सिंगल एपीके आपको डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से और उससे आपको जो है पूरा का पूरा सॉल्यूशन हो जाएगा। वो सब चीज़ें इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। फिलहाल इस वीडियो को आपको पूरा देखना है क्योंकि इस वीडियो के अंदर आगे आपको क्या क्या प्रोसेस करना है वो बताने वाला हूँ। कुछ भी मिस करते हो आपका लॉस होगा, मैं पहले ही बता दूँ। छोटा सा वीडियो बनाने का ट्राई कर रहा हूँ, तो आप एक बार इस वीडियो को पूरा अच्छे से देख लीजिए। तभी मिनट का वीडियो होता है, अच्छे से एक बार देख लीजिए क्योंकि सारी चीज़ें आपकी क्लियर होने वाली इस वीडियो के बाद में।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो है सेटिंग्स ओपन करके सर्च करना है एंड्रॉयड, है ना, मैं एंड्रॉयड वर्जन में जाना है। यहाँ पे आने के बाद में आपको जो है अपना वर्जन में जाने के बाद में और बिल्ड नंबर आपको मिल जाएगा। बिल्ड नंबर को आपको क्लिक करके रखना है। यहाँ पे क्लिक करते करते आपको जो है डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अब ये डेवलपर ऑप्शन आपको क्या करना है इसका वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले हमें एक एप्लीकेशन को यहाँ पे इंस्टॉल करना रहेगा जो कि बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। अब हमें गाइस इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन है इसको इंस्टॉल करने का एक बहुत बड़ा ये पर्पस है कि इस एप्लीकेशन से ही हम सारी चीज़ें करने वाले हैं, तो इस वाले एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल ज़रूर कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको जो है ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। पेयरिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अलाउ नोटिफिकेशन करने के बाद में बैक जाएंगे और उसके बाद में यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स को अनेबल करना है जो कि रहेगा आपका USB debugging, ठीक है। और उसके बाद में आपका एक और रहेगा जो कि रहेगा वायरलेस डीबगिंग। इसको अनेबल करने के बाद में इसको ओपन करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने Shizuku पहले से ऐड कर रखा है, तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन जो है आपका आना चाहिए। मैं इसको अभी डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे आपको क्लिक करना है pair device with pairing code. यहाँ पे आपको कोड देखने के लिए मिलेगा, ऊपर एंटर पेयरिंग कोड पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में जो भी आपका कोड आएगा उसको यहाँ पर आपको जो है पेस्ट करना है, ठीक है। आपको कॉपी कर देना है सिंपल, ठीक है। उसके बाद में एरो के बटन पे क्लिक करके मैं इसको ओके कर दूंगा। यहाँ पे पेयरिंग सक्सेसफुल मुझे आ गया है नोटिफिकेशन और यहाँ पे हमने इसको जो है पूरा का पूरा पेयर कर लिया है, ठीक है। अब क्या करना है, अब सिंपली यहाँ पे आपको एक और जो है सेटिंग्स को अनेबल करना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग होने वाला है, ठीक है। कुछ लोगों के फ़ोन में प्रॉब्लम आ सकता है ये करने के बाद भी, तो उसको फिक्स करने के लिए ये सेटिंग हम अनेबल करेंगे, ठीक है। सबसे नीचे जाएंगे, डेवलपर ऑप्शन के सबसे नीचे जाने के बाद में यहाँ पे आपको थोड़ा सा ऊपर आने के बाद में दिखेगा डिसेबल परमिशन मॉनिटरिंग, इसको यहाँ पे अनेबल कर देना गाइस। जी हाँ, इसको अनेबल कर देना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ होने वाला है, ठीक है। इसको अनेबल कर देंगे और उसके बाद में यहाँ पे आप जो है ऑलमोस्ट रेडी हो। zarchiver आपको डाउनलोड करना रहेगा। zarchiver आपके पास ऑलरेडी होगा I hope, नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिए। और उसके बाद में यहाँ पे आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है। फिर मैं यहाँ पे अबाउट में क्यों जा रहा हूँ भाई, सेटिंग्स में जाना है। फिर आपको रूट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप ऑफ एक्सेस जो है यहाँ पे आपको Shizuku को चूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद में ये दो सेटिंग्स आपके डिसेबल होगी, इनको अनेबल कर दीजिए। That is it, हो गया गाइस अनेबल करने के बाद में, और कुछ प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली क्योंकि सारी की सारी जो आपने चीज़ें हैं वो कर दी है, ठीक है। यहाँ पे अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ अपने एंड्रॉइड डेटा के अंदर जाने के बाद में। ओके, एक सेकेंड, ये बोल रहा है Shizuku is not running, तो कुछ प्रॉब्लम आ रहा है शायद से। मे बी मुझे एक बार जा करके देखने दो क्या प्रॉब्लम आ रहा है। ओके, हमने एक यहाँ पे मिस्टेक कर दी है। हमें यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में जाने के बाद में ये हमें बोल रहा है कि एक बार जो वायरलेस डिबगिंग है इसको अनेबल कर, इसको डिसेबल करिए और अनेबल करिए, ठीक है। अब हमें करने के बाद में यहाँ पे कोडिंग चालू होगी, ठीक है। अब ये कोडिंग चालू हो जाने के बाद में यहाँ पे गाइस जो है पूरा कंफर्म हो चुका है, that's it. अब हम जाएंगे zarchiver के अंदर और अब हमें देखेंगे कि हमें फाइल्स देखने के लिए मिल रही है कि नहीं। यहाँ पे हमें जो है एक्सेस मांग रहा है Shizuku की तरफ से, अलाउ ऑल this time. और now guys हमारी जो डेटा फाइल्स है वो आ चुकी है सारी की सारी। और अब यहाँ पे मैं कुछ भी फाइल को यहाँ से उठा करके डिलीट कर सकता हूँ और इस फाइल को यहाँ से कॉपी करके मैं यहाँ पे बाहर भी पेस्ट कर सकता हूँ। वाओ, कमाल हो गया भाई, ये तो आप कुछ भी कर सकते हो। अब मैं OBB में जाकर के यहाँ पे इस फाइल को डिलीट कर सकता हूँ। यहाँ पे चाहे तो ये वाली फाइल को उठा करके मैं इसको एंड्रॉइड डेटा के अंदर कॉपी भी कर, पेस्ट भी कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ जो भी मैं चाहता हूँ। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप था और बहुत सिंपल था और सारी चीज़ें हमने कर दी है। और हाँ गाइस, यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कि जो Shizuku की एप्लीकेशन है कभी-कभी आपकी स्टॉप हो सकती है, तो यहाँ पे आपको मे बी बार-बार आकर के आपको स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना पड़े और फिर बार-बार आपको जो है ये चीज़ें करना पड़े, but most of the time ये नहीं होने वाला है जहाँ तक मुझे लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जब आप Shizuku application को यहाँ से जो है हटा दोगे बैकग्राउंड से, फिर जब आप एंड्रॉयड के अंदर जाओगे तो मे बी कुछ फाइल्स ना काम करे, बट मेरे केस में ये स्टिल वर्क कर रहा है, तो मेरे लिए तो भाई बहुत ही अच्छी वाली बात है। बट आपके केस में अगर नहीं करता है तो आप वापस से Shizuku एप्लीकेशन को ओपन कर करके सेम स्टेप को जो है फॉलो कर सकते हो। And that's all about it.